Hello friends, this is Jai Prakash Tiwari and welcome to my YouTube channel RVC classes. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा नौ के लिए संस्कृत विषय का एक प्रश्न पत्र, जो कि ये हमारा पार्ट टू रहेगा। इससे पहले हम क्वेश्चन जो है एट तक पढ़ चुके हैं, आंसर सहित मैंने आपको इस वीडियो में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जा कर के वो वीडियो ज़रूर देख लें, आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो आज हम क्वेश्चन शुरू करेंगे नाइन से। तो जो नाइन का है प्रश्न कि प्रदत्त शब्द रिक्त स्थानानि पूर्ति करणीय, जो शब्द लिखे हुए हैं आपको यहाँ पर, इनसे जो है रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। तो आइए फ्रेंड्स अपने आंसर को हम शुरू करते हैं। फर्स्ट रहेगा निष्कारण विद्वेष करस्तव डैश प्रतियाता। तो ये जो आएगा इसमें काल मुखम आएगा। क्या आएगा फर्स्ट में इसमें? इसमें आएगा काल मुखम, जो दिया हुआ है काल मुखम। नेक्स्ट है वत्स मुंच, तो इसमें क्या आएगा? इसमें आएगा बाल मृगेंद्रकम। क्या आएगा? जो बाल मृगेंद्रकम जो फर्स्ट लिखा हुआ था ये, ये आएगा दूसरे का, और ये वाला है पहले का। नेक्स्ट है गजवत डैश आचरेत, तो इसमें आएगा स्नानम। क्या आएगा? स्नानम आएगा, ये थर्ड का। फोर्थ रहेगा जो बचा हुआ है वही आ जाएगा कि दशरथ डैश विद्यायाम अति निपुण आसीत, तो बाण मतलब दशरथ जो थे वो बाण विद्या मतलब धनुष चलाने में निपुण थे। तो ये आपको मिल गए फिल इन द ब्लैंक्स. अब चलेंगे नेक्स्ट में, अधोलिख अधोलिखता नाम उचित मेलनम कुरुत, उचित मेल करना है, मिलान करना है। क्रोधात को किस में मिलाओगे आप? तो उसको आप मिलाओगे सम्मोह में। क्रोधात को किस में मिलाओगे? सम्मोह में। दीर्घ कर्णा नाम, दीर्घ मतलब बड़े कान होते हैं वैसे हाथी को, तो मार्जारह हम मिलाएंगे, मार्जारह है। अब है व्याध, व्याध को मिलाएंगे कौंचम हतवान, व्याध को मिलाएंगे कौंचम हतवान। व्याध मतलब शिकारी को बोलते हैं। कर्पूर तिलकह, कर्पूर तिलकह क्या किस में मिलाएंगे? हस्ती में मिलाएंगे। फ्रेंड्स सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, एनसीईआरटी के ये सभी प्रश्न हैं, आपको एनुअल एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न लिखित लिखित प्रश्नेषु चतुर्णानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषायाम एक पदेन देनानी, मतलब एक पद में देने हैं, एक शब्द में देने हैं, जिसको हम बोलते हैं। फर्स्ट है विप्रः कम सततम अवलोकयति, तो जो ये दसवां प्रश्न रहेगा इसका आंसर आएगा घटम। क्या? घटम आएगा इसका आंसर, जैसा मैं लिख दिया हूँ।
विप्रः कम सततम अवलोकयत, विप्र जो थे किसको देख रहे थे लगातार, मतलब घटम को। फिर है दूसरा, मदन विनोदः कस्य पुत्र आसीत्, तो इसका आएगा हरदत्तस्य। क्या आएगा, लिख रहा हूं हरदत्तस्य, इसका आंसर आएगा हरदत्तस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, रक्षा करण करंडक केनम दत्तम, तो इसका आएगा मारीचेन। क्या आएगा, मारीचेन। मारीचेन जो मामा मारीच वगैरह जो थे रामायण में, उनकी बात हो रही है। रक्षका दंडकम केन दत्तम, जो दंडक वन था उसकी रक्षा कौन करते थे, तो ये मारीच वगैरह जो थे वो करते थे। सर्वम परित्यज्य कम अनुपालयेत, तो फोर्थ का आएगा शरीरम। क्या आएगा, शरीरम। नेक्स्ट है द्वारकौ केन पोषितो रक्षितो च, तो आंसर आएगा इसका वाल्मीकि ना। क्या आएगा, वाल्मी और की लिखेंगे और ना, तो वाल्मीकि ना इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट रहेगा अष्टमूर्ति कुत्र प्रतिष्ठापितास्ति, जो अष्टमूर्ति थी कहाँ थी, तो आंसर आएगा दस पूरे। क्या आएगा, दस पूरे, इसका जो है सही आंसर होगा। अथवा हम दूसरा भी लिख सकते हैं, मंदसौरे भी लिख सकते हैं इसका आंसर। नेक्स्ट रहेगा इसमें इलेवन जो क्वेश्चन है, प्रश्नेषु त्रयाणाम उत्तराणि संस्कृत भाषायाम एक वाक्यन पदेन देना है, एक वाक्य पद में। गुरु विद्या कथम वितरति, तो गुरु विद्या प्राज्ञ विद्याम, क्या आएगा आंसर लिख देता हूँ। पहले तो गुरु विद्याम लिखेंगे, फिर लिखेंगे प्राज्ञ विद्याम, बस प्राज्ञ विद्याम, फिर लिखेंगे वितरति, तथैव जेदेपि वितरति। नेक्स्ट है इसी का कि रामः कस्मिन् वंशे उत्पन्नः अभूत, राम किस वंश में उत्पन्न हुए थे, तो इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न हुए थे, तो इक्ष्वाकु और वंशे लिख देंगे, वंशे, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट रहेगा पल भायंत्रेण कस्य ज्ञानम भवति, तो इसका आएगा पल भायंत्रेण छाययापि। क्या आएगा, छाययापि, ऐसे लिखेंगे छाययापि, फिर समस्य सम्यक ज्ञानम भवति। नेक्स्ट है इसी में प्रश्न, बालका कथम भर भी भर भस्मीभूता जाता, तो आएगा बालका क्रोधाग्निना भस्मीभूता जाता। नेक्स्ट रहेगा फ्रेंड्स, अधोलिखितेषु चतुर्थानां शब्दानां रूपाणि निर्देशानुसार त्रिषु वचनेषु लिखत। तो फर्स्ट है गुरु की तृतीया विभक्ति लिखनी है, ठीक है। तो क्या आएगा? गुरु तृतीया विभक्ति, तो क्या कैसे लिखेंगे इसको, लिख देता हूं मैं। फर्स्ट जो है गुरु का, तो गुरुणा आएगा पहले तो, फिर जो आता है गुरुभ्याम आएगा, गुरुभ्याम, ठीक है, गुरुभ्याम आएगा फिर, और जो थर्ड है इसमें गुरु भी आएगा, गुरु भी, ठीक है, गुरु भी इसमें आएगा। ये हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है इसी में राम का षष्ठी विभक्ति का लिखना है तीनों वचन, तो क्या लिखेंगे? एक तो लिखेंगे रामस्य, ठीक है फ्रेंड्स, रामस्य, रामयो लिखेंगे, ठीक है, रामयो, और फिर आएगा रामा राम आएगा, रामा राम। नेक्स्ट रहेगा तत् का चतुर्थी विभक्ति लिखना है, तो क्या आएगा इसका आंसर? तस्मै आएगा पहले तो, तस्मै, फिर आएगा ताभ्याम, क्या आएगा? ताभ्याम आएगा। फिर जो तीसरा आएगा इसका तेभ्य, क्या आएगा? तेभ्य। नेक्स्ट रहेगा आत्मन का प्रथम विभक्ति लिखनी है, ठीक है, तो क्या आएगा? आत्मा आएगा, फिर आएगा आत्मानव आएगा, और फिर उसके बाद लिखेंगे आत्मान लिखेंगे, आत्मान। इन सभी को आंसर आप जरूर नोट कर लें। नदी का क्या आएगा? नद्धा, फिर आएगा नदीभ्याम आएगा, नदीभ्याम, ठीक है, यहाँ पर हलंत लगेगा, और फिर आएगा नदीभ्य, नदीभ्य यह, दो बिंदी लगाएंगे। नेक्स्ट रहेगा अधोलिखितेषु पंच अशुद्ध, अशुद्ध कारक वाक्यानाम शुद्धिकरणीय, मतलब जो वाक्य शुद्ध अशुद्ध लिखे हैं उनको जो है शुद्ध करना है। तो देखते हैं इस आंसर को। क्वेश्चन है एकः बालिका तत्र पठत, तो आएगा एका बालिका, एक है तो हम इसको लिखेंगे एका, क्या लिखेंगे? एका, एका को काट करके एका लिखेंगे फ्रेंड्स, एका बालिका तत्र पठत। नेक्स्ट रहेगा इसी में सुरेश मम मित्रम अस्ति, सुरेश मम मित्रम अस्ति, तो मम लिखा हुआ है सुरेश मम, सुरेश मम मित्रम, यहाँ पर मित्र लिखा हुआ था तो हम क्या लिखेंगे? मित्र को मित्रम लिखेंगे, मित्रम, मित्रम लिखेंगे।
मम जननी भोजनम पचंती, तो क्या आएगा? मम जननी भोजनम पचती आएगा। पचंती की जगह क्या लिखेंगे? पचती। नेक्स्ट है इसी में बालका विद्यालय गच्छन्ति, तो बालका विद्यालयम, विद्यालयम आएगा इसमें, विद्यालयम। ठीक है फ्रेंड्स, विद्यालयम। फिर नेक्स्ट है श्री गणेशम नमः, श्री गणेशम नमः, तो श्री गणेशाय नमः जो लिखते हैं वो आएगा श्री गणेशाय नमः, शाय गणेशाय नमः ऐसे लिखेंगे। माँ दुग्धम रोचते, तो क्या आएगा? माँ दुग्धम रोचते ऐसे लिखते हैं महयाम, वो आएगा महयाम दुग्धम रोचते। फिर है सीता रामस्य सह वनम अगच्छत, सीता तो राम, रामस्य लिखा हुआ है तो रमेण लिखेंगे हम, ठीक है, रमेण सह वनम अगच्छत। नेक्स्ट प्रश्न जो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं, आप इनको नोट कर लें और ज़रूर इसको सोल्व करें ताकि आपको अच्छा मार्क्स स्कोर आ सके आपका। नेक्स्ट जो प्रश्न है देख लीजिए आप इनको। अगर आपको इसका भी सॉल्यूशन चाहिए तो नेक्स्ट वीडियो में इसका सॉल्यूशन भी आपको ज़रूर मिल जाएगा। Okay friends, thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।